नमस्कार, मैं रोशन और आप देख रहे हैं जेड न्यूज़ डिजिटल मीडिया। खबरें बहुत कुछ हो सकती हैं, तर्क वितर्क भी इस पे चल सकती हैं, कुछ विचारधाराएं भी अपनी हो सकती हैं, तो कोई पार्टी का पक्ष भी रख सकता है, तो किसी पार्टी पर आलोचना भी कर सकता है। आप रोज़मर्रा की ज़िंदगी में शाम को डिबेट देखते होंगे, जब कोट पैंट पहन के या बीजेपी के प्रवक्ता हो या कांग्रेस के प्रवक्ता, हर व्यक्ति अपनी पहचान लगा देता है, हर व्यक्ति अपनी बात रखता है और अपनी पार्टी का पक्षधार बनता है। परंतु उन कवायदों के बीच में कई चीज़ें छुप जाती हैं, जो छुपती हैं वो वाकई होती हैं आम मर्रा की ज़िंदगी के बेरोजगारी से लेकर चुनौतियों की बड़ी सफलताएं भी हो सकती हैं, विफलताएं भी होती हैं। उन बीच में कई खबरें सामने आ रही हैं, उन खबरों में सरकार को कई चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है अक्टूबर के महीने में। एक अक्टूबर की तारीख से शुरुआत कर देता हूँ। एक अक्टूबर की जो तारीख बीते हुए दो दिन हुए हैं, एक अक्टूबर के तारीख के बाद से कुछ ऐलान हुए, कुछ जानकारियाँ मिली, कुछ वे, सरकारी वेबसाइट पर दी गई, तो कुछ ऑटो सेक्टर, कुछ पत्रिकाओं के द्वारा छापी गई। जो जनादेश सामने आता है, वो सामने जो आता है वो सरकारों की अक्टूबर के महीने में चुनौतियां बढ़ा देगा, सरकार के लिए मुसीबतों की घड़ी सामने ला सकता है। तो वो चीज़ें जो हैं जो सरकार को लगातार फंसा सकती हैं या फिर विपक्ष को हमला बोलने के लिए तैयार कर सकती हैं। मैं बात तीन सेक्टर पे करूंगा। वो तीन सेक्टर जो लगातार सरकार चुनौतियों से घिरी हुई हैं, लगातार उन पर इस बातों को लेकर कड़ी प्रतिक्रिया दी जा रही है, तो कई जगह कांग्रेस को बोलने का मौका भी दे दिया गया है। संबित पात्रा और गौरव बंसल के बीच का डिबेट भी आपने सुना होगा, जब पांच ट्रिलियन को लेकर बहसबाजी शुरू हो जाती है। परंतु मैं उस पांच ट्रिलियन की बात नहीं करूंगा, ना मैं डिबेट पे बात करूंगा, मैं बात तो करूंगा सरकार को चुनौतियों, सरकार की चुनौतियों पर। लगातार सरकार अपनी चुनौतियों से घिर पा रही है, नहीं काम कर पा रही। मैं बात करूंगा पहले जीएसटी सेक्टर पे। कुल जीएसटी कनेक्शन सरकार द्वारा दिए गए आंकड़ों के हिसाब से इक्यानवे हजार दो सौ नब्बे करोड़ है। इस माने तो सितंबर अगस्त में इसकी जो जीएसटी से पैसा इकट्ठा हुए थे, सरकार ने इकट्ठा किए थे, वो वो अट्ठानवे हज़ार दो सौ तीन करोड़ थे। परंतु एक बात बता दूं आपको, आपको लगता होगा सरकारी कनेक्शन जब इक्यानवे हज़ार थे, वहीं अट्ठानवे हज़ार कैसे हो गए इतने पैसे इकट्ठा। परंतु एक चीज़ बता रहा हूँ, ये अगस्त के आंकड़े थे जो अट्ठानवे हज़ार दो सौ तीन करोड़ रुपए इकट्ठा हुए थे। और वहीं जब सितंबर में जीएसटी इकट्ठा हुई तो सरकार ने एक खुला, सरकार द्वारा एक खुलासा हुआ, जो ये बताया गया कि छः हज़ार आठ सौ बीस करोड़ रुपए सरकार नुकसान हुई है। मतलब सरकार ने छह हज़ार आठ सौ बीस करोड़ रुपए इकट्ठा ही नहीं कर पाई है। इससे लगातार जीएसटी का स्तर गिरता जा रहा है। अब मैं बात करता हूं ऑटो सेक्टर पे। लगातार ऑटो सेक्टर की बात आपने सुनी होगी। ऑटो सेक्टर जहां पछता रहा है, जहां कार्य उत्पादन सब कुछ बंद कर चुका है, वहां बीते हुए सितंबर में भी कुछ हालत खस्ता रही, ऑटो सेक्टर भी नुकसान में रहा। मैं एक बात बता देता हूं आपको एक जानकारी के हिसाब से कि Maruti Suzuki, आम मर्रा की जिंदगी में हर रोड पे आपको Maruti Suzuki की कोई गाड़ी दिख जाएगी, वो मोटर बाइक हो या फिर कोई और गाड़ी हो, हर सेक्टर में आपको गाड़ियों की जरूरत पड़ती है। वहीं Maruti Suzuki की औसत एक साल की उत्पादन क्षमता बाईस दशमलव चार थी, परंतु सितंबर में वो घटकर जो घटी वो एक दशमलव दो पाँच लाख यूनिट घट गई। उसके बाद मैं बजाज ऑटो की बात कर देता हूँ, जिसमें मोटरसाइकिल भी आ जाती है बजाज की। बजाज की ऑटो सेक्टर में जो घटती और बढ़ती दर थी वो आपको एक आंकड़े के हिसाब से समझा देता हूँ। सितंबर में 2018 में चार दशमलव दो छह लाख यूनिट ऑटो सेक्टर में काम हुई थी बजाज के, मतलब बाइकों की उत्पादन जो थी वो चार दशमलव दो लाख यूनिट थी। वहीं इस साल 2019 में सितंबर में तीन दशमलव तीन छः थी। मतलब एक अनुमानित आंकड़े के हिसाब से जोड़ दूं तो इस दोनों साल का अंतर मैं आपको जोड़ के बताऊं तो एक दशमलव दो पाँच लाख यूनिट के हिसाब से घटा हुआ है। इसके बाद मैं बात कर लेता हूं कोर सेक्टर में। कोर सेक्टर होता क्या है बता देता हूं। कोर सेक्टर में पेट्रोल आता है, गैस आता है, ईंधन आता है, बाकी जो रिफाइनरी होती है, कच्चा माल होता है, वो चीज़ आती है। कोर सेक्टर की हालत लगातार गिरती जा रही है। एक अनुमानित आंकड़े के हिसाब से प्रतिदिन जीरो दशमलव पाँच यूनिट गिरती जा रही है। एक अनुमानित हिसाब से अगर पेट्रोल का दाम पाँच पचास पचास रुपये लीटर होना चाहिए, वहीं इस बार अगर ये दर लगातार गिरेगी तो सरकार को पेट्रोल का दाम पचपन रुपये प्रति लीटर, मतलब आम आदमी के जेब पे जो खर्चा पड़ेगा वो बहत्तर या चौहत्तर या पचहत्तर रुपये लीटर भी देना पड़ सकता है उसको पेट्रोल पंप पे। ये आंकड़े जो अक्टूबर में सामने आई हैं सरकार के सामने, सरकार इन चीज़ों को कैसे चुनौतियों से शिकार कर पाएगी या सरकार इस पर क्या वृद्धि करेगी, ये भी देखना होगा। जीएसटी का लाभ और हानि दोनों सरकार दिन पर दिन बताती रहती है। हर समय सरकार जीएसटी के फायदे बताती है तो वहीं कांग्रेस भी जीएसटी के नुकसान बताती है, परंतु जो मेरे हाथ में आंकड़े हैं उस हिसाब से पता चलता है कि जीएसटी से कुछ ज़्यादा फायदा नहीं हुआ है। खैर वो अपनी विचारधारा हो सकती है, जीएसटी के कुछ अच्छे फायदे भी हो सकते हैं तो कुछ बड़े नुकसान भी हुए हैं। बड़े नुकसान में जीएसटी इकट्ठा नहीं हो पा रहे हैं, कॉर्पोरेट सेक्टर बंद है, ऑटो सेक्टर बंद है, कोर फैक्ट्री जो है उसमें जीएसटी दर ज़्यादा होने के कारण हो क्या रहा है वो आप सामने देख लिया। पेट्रोल के बढ़ते दाम, कच्चे माल के उत्पादन क्षमता कम हो जा रही है, ये चीज़ें जो आंकड़े थे मैं आपके सामने लेके आया हूँ। ये जुड़ी अपडेट थी अब तक की आंकड़ों की और ये सरकार की चुनौतियों की, क्या सरकार अक्टूबर तक इन चीज़ों पर अमल कर पाएगी, ये आंकड़े अभी तक के थे। बाकी भी इससे जुड़ी अपडेट आपके सामने लाता रहूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक करिएगा और यूट्यूब पे देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।